नमस्कार दोस्तों, Study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम इलाहाबाद हाई कोर्ट समीक्षा अधिकारी की कट ऑफ का रुझान देखने वाले हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए तो अंत में लाइक भी कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे कि कल Official Answer Key आ गई थी, उसके बाद हमने अपने चैनल पर एक सर्वे करवाया जिसमें 9000 लोगों ने वोट किया है, आप देख सकते हैं। और ये अभी भी आपको हमारे चैनल पर कम्युनिटी टैब में मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो हमने पैरामीटर दिए थे वोट करने के लिए, उसमें आप देखेंगे 160 प्लस पे भी 16% वोट आए हैं। ठीक है, तो क्या 1000 से अधिक लोग ऐसे हैं जिनके 160 नंबर आए हैं? दोस्तों, पेपर इतना भी आसान नहीं था कि 160 लाना इतना आसान हो, तो इसलिए मैंने एक अनुरोध भी किया था कि 160 प्लस वाले अपना रोल नंबर भी बताने की कृपा करें। तो दोस्तों, मात्र एक पर्सन ही ऐसा था जिसने रोल नंबर बताया, बाकी तो मुझे लगता है वोट करने ही आ जाते हैं। इसके अलावा आदि योगी जी हैं, इन्होंने यही बताया कि गुरुजी अगर आप 190 से 200 वाले भी ऑप्शन कर देते तो वहाँ भी वोट आ जाते। बिल्कुल सही बात है, कुछ लोग सिर्फ और सिर्फ वोट करने ही आते हैं। अगर मैं इसमें से ये लिख देता कि 200 में से 200 बन रहे हैं तो भी कई लोगों का वोट आया। तो इसलिए आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। मगर फिर भी जो आप देखेंगे ज़्यादातर जो वोटिंग आई है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं 141 और 150 और 151 और 160, इसके बीच में ज़्यादातर जो अच्छे और सीरियस पढ़ने वाले एस्पिरेंट हैं उनके 140 से लेकर 155 के बीच में जो है नंबर अधिकांश बन रहे हैं। और कम वाले भी हैं, ऐसा नहीं है, क्योंकि हो सकता है कई बार ये वाली परीक्षा जो है पहली बार दी हो या फिर और भी कई कारण रह सकते हैं कि आपके नंबर सही नहीं बन पाए। ठीक है, मगर मुझे जो लगता है दोस्तों वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि मेरे हिसाब से, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि 150 प्लस अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी को बिलोंग करते हैं तो मेरे हिसाब से आप इन हैं। अब दोस्तों क्या करना है, क्योंकि दोस्तों कई बार कट ऑफ अचानक से सडनली घूम जाती है, कई बार नीचे भी चली जाती है और कई बार जो है ऊपर भी चली जाती है। जैसे कि आप देखेंगे Allahabad high court A R O जब पिछली बार की कट ऑफ थी तब 160 चली गई। और आप यकीन मानिएगा जो यूपीपीएससी 2017 वाला आर ओ ए आर ओ की परीक्षा हुई थी उसमें ए आर ओ की कट ऑफ बहुत ज़्यादा नीचे आ गई। ठीक है, तो इसमें भी मैं ये नहीं कहूँगा कि जिनके 140 हैं वो टाइपिंग ना करें। दोस्तों मैंने जैसे कि पहले भी आपको बताया था कि टाइपिंग जो है वो आपकी तैयारी का हिस्सा होने चाहिए। ठीक है, तो मैं ऐसा जो है आप लोगों को झूठी दिलासा कोई नहीं दूंगा और ये भी नहीं कहूँगा कि आप टाइपिंग छोड़ दें। अदरवाइज़ क्या होगा, मान लीजिए आपके कम नंबर हैं, मान लीजिए किसी के 135 ही हैं, वैसे चांसेस कम है, मगर मान लीजिए कट ऑफ नीचे आ जाती है और फिर आप कहेंगे मुझसे ही कि जो है आपने कहा था कि इससे कम नहीं आएगी, मेरा नंबर आ गया और मैंने आपके चक्कर में टाइपिंग नहीं की और मैं फेल हो गया, इसके जिम्मेदार आप हैं। क्योंकि दोस्तों हम लोग जो है ना अपनी असफलता का ठीकरा किसी ना किसी और पे फोड़ना चाहते हैं और यही कारण है कि हम बार-बार असफल होते रहते हैं। अगर दोस्तों आपके नंबर कम आए हैं तो मेहनत कीजिए और जल्दी ही मैं आपको जानकारी दूंगा इसमें कि अगली भर्ती इसकी कब आने वाली है। जी हाँ, बिल्कुल ऑथेंटिक सोर्सों से मुझे जानकारी मिल रही है और वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। तो इसके अलावा दोस्तों हाँ, टाइपिंग करते रहना है। हर्ष मिश्रा जी ने भी कहा है कि 200 में से 200 बन रहे हैं। तो देखिए कुछ लोग जो है ना वो सिर्फ एक तरीके से डर पैदा करने के लिए, पैनिक पैदा करने के लिए कि जो किनारे पे लोग हैं वो टाइपिंग ना करें अभी भी। और हाँ देखिए दोस्तों, यहाँ पर कोई कैटेगरी मेंशन नहीं की गई है, तो इसलिए अगर आप एस सी एस टी या फिर दिव्यांग या फिर एक्स सर्विसमैन कैटेगरी को बिलोंग करते हो तो कट ऑफ उन जितनी भी वो हैं वो कम आएगी। मगर ज़्यादा कम इसलिए भी नहीं आ सकती दोस्तों क्योंकि वैकेंसी भी कम है। आपको ये भी तो देखना है वैकेंसी पिछली बार कितनी ज़्यादा थी और इस बार कितनी कम है। और पहले लोग इतने ज़्यादा अवेयर भी नहीं हुआ करते थे और ज़्यादा पुरानी भर्ती हुई, मगर अब जो है अवेयर हो गए हैं, जो कि आईएएस या पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं उन्होंने भी ये परीक्षा दी है। ठीक है, तो टाइपिंग करनी है आपको अगर आपके नंबर कम बन रहे हैं। दोस्तों वो अगर आपके 135 से ऊपर नंबर बन रहे हैं तो भी आप टाइपिंग करते रहें, आपका सिलेक्शन हो या ना हो। और जो 150 से प्लस वाले हैं वो जो है जनरल के लिए बता रहा हूँ दोस्तों मैं, वो अपनी पूरी तैयारी जो है टाइपिंग पे लगाइए। ठीक है, तो आपके क्योंकि इसमें दोस्तों जैसे कि मैंने बताया कि 50 नंबर की टाइपिंग है, अगर आप किनारे पे भी सेलेक्ट हो गए ना, मान लीजिए कट ऑफ गया 150 और आपके एक सौ इक्यावन भी आए हैं या 150 भी आए हैं, तब भी आप यहाँ पर लीड ले सकते हैं। ठीक है, और जिन भी लोगों का सिलेक्शन होगा उन लोगों को मेरी तरफ से जो है टाइपिंग के लिए गाइडेंस मिलती रहेगी। क्योंकि दोस्तों जो 2016 की जो परीक्षा थी मैंने आपको पहले भी बताया था, उसमें मेरे को 50 में से 49.9 अंक प्राप्त हुए थे। तो मेरी कोशिश रहेगी कि अगर आप अपनी मेहनत से 40 ला सकते हैं तो मैं आपको कुछ सुझाव दूं जिससे कि आप 45 ला पाएँ। अगर आप 45 लग, लगा ला सकते हैं तो फिर जो है आप 48 ला पाएँ। इस तरीके की जो है आपको गाइडेंस हमारे चैनल के माध्यम से मिलेगी। इसलिए अगर आप Allahabad High Court की परीक्षाओं के प्रति ज़रा से भी गंभीर हों तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि जो भी वीडियो अपलोड हो आपको जानकारी मिलती रहे। जल्द मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।